प्रवेश व्यासह राश्ट्रिय संस्कृत संस्थान अस्या जयपूर परिशरे सहायका चाहिए प्रश्ट्रिय संस्या जयपूर परिशरे सहायका चाहिए इति धिया प्रश्म शास्त्रस्य वित्पत्ती ही जाता अध्यवयं तस्य वप्रश्म शास्त्रस्य विशय पठामहा जोतिश शास्त्रस्य बहवो विशयाह समाहिताह संतई परन्तु कालांत रेन जोतिश शास्त्रे ये केप विशयाह आसन तेशाम मुख्य रूपेणा त्रिशु भागेश विभाजनम कृतम यथा अचारे वराह मिहिरेणा स्वकिया ब्रहत सम्हिता गरंथे विहितम जोतिश शास्त्र मनेक भेद विशयं सकंधत्रयातिष्टितम तत कार्ष्णियो पनेस्य नाममुनि विहि संकीर्थिते सम्हिता स्कंधेश्मिन गणितेन यागरह गती तंत्रा बिधानस्त्वसव होरा अन्योंग विनिष्च यस्च कतितः स्कंधस्त्रतियो परह अर्थात वेद पुरुशस्या, चक्षू स्वरूपस्या, जोतिश शास्त्रस्या, त्रयाहा प्रमकुसकंधाह संत्य सिध्धान्तिसकंधह सम्हितासकंधह होरासकंधस्चेति सिध्धान्तसकंधे तृट्यादितह प्रलेकाल पर्यंत कालगणना ग्रह गतिही सम्हितासकंधे विविद विशयानाम शमावेशह वर्तते अयमसकंधह सरवादिकतया व्यापकोस्ति भू अंतरिक्ष ग्रहनक्षत्रादीनाम समष्टी गतफल विशेश रूपेन अत्र विवेचितमस्ति वास्तु विद्या मुहूर्त गोचर शाकुन शामुद्रिक आदि विशयानाम पी समाहारह सम्हितासकंधे एव वर्तते होरासकंधे व्यक्ति विशेशस्य फलकतनम क्रियते तदपी शास्त्रम पंचदा विवक्तमस्ति जातकम ताजिकम रमलं प्रश्णह स्वपनस्चेति तेश्वपी सरवाति शायत्वेन जातकस्य व प्राधानियमस्ति यदा कदा होरा शास्त्रमेव जातक शब्देनापी अभिधीयते यथा उक्तम जातकम इती प्रशिद्धम यलोके तदीह कीर्थ्यते होरा अथवा नैव विमर्शन पर्याया खल्वयं शब्दह परन्तु यदा जातकस्य जन्मकालस ज्यानम नभवती तदा तु जन्मकुंडली अपी निर्मातुम नशक्यते नचा तस्य वर्शकुंडली अपी ग्यातुम शक्यते तदानिम जनानाम प्रश्नानाम समाधानम प्रश्न सास्त्र माध्यमे ने वक्रियते असमिन पाठे भवान प्रश्ण सास्त्रस्य विशेश रूपेन वर्णनम पठिश्यती प्रश्ण सास्त्रस्य वित्पत्ति विशेश इदानिम पठामहा जोतिश शास्त्रम कर्मवादस्य प्रयायोगिक रूपेन विवेचनम करोती दर्शन सास्त्रे कर्मत्रैस्य विवेचनम प्राप्यते संचित कर्मनह फल विचारह आधान कुंडल्याम जन्म कुंडल्याम च निर्मितैही विविदर योगेही राज योगेही अरिष्ट योगेही दरिद्र योगेही नाबशादी योगेही क्रियते प्रारब्ध कर्मन हा विचारह दसा अंतर दसा दिवेही क्रियते क्रीमान कर्मन हा विचारह तातकालिक ग्रहप्य गोचर वशा तथा च प्रश्न कुंडल्याह माध्यमेन विधीयते प्रश्ण सास्त्रस्य प्रश्ण सब्दस्य वित्पति विशय वाचस्पत्यम शब्द कोशय एवं विहितं पुम् प्रच्छनम इती प्रच्छ यजया चये इती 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 नय चो शुरूड इती इती श प्रश्णे चे इती इति ज्या पकात च न संप्रसारणम च जिग्या इत्ति एव प्रश्ण सास्त्रस्य अर्थाहा प्रश्ण सास्त्रस्य मूल आधारह भवति जिग्यासा तस्य परिभासायं चर्ग सूत्रे विहितं साक्षी प्रश्ण विधानस्य धर्मस्त्रीपुंश योरपी प्रच्छा तंत्रार्यथाम नायं विधिना प्रश्ण उच्य जोतिश शास्त्रे प्रश्न सास्त्रस्य एकं महत्वबोन स्थान मस्ति अस्या सास्त्रस्य वैशिष्टिय उक्तं ग्रह भाव फलोत्पात सकुनं स्वरवर्णजं प्रिच्छा जातक माचारिय राधिकारस्टकं स्मृतं अधिकारेशु शरवेशु प्रश्न तंत्रं सिरहस शुक्ल इजुर वेदस्य माध्धिनदिने संहितायां प्राश्णी नह प्रश्ण विपाकस्य च विशेशेन उल्लेको लभ्यते रिगवेदे अपी प्रश्ण परिप्रश्ण माध्यमेन अती गूड तत्वानां चिंतनम लभ्यते बादरायन समहितायाम, नार्द समहितायाम, गर्ग समहितायाम चे एकेको अध्यायाह प्रश्ण विद्यायाह करते अवलोक्यते प्रश्ण सास्तरस्य आदी स्वरू पस्या दर्शनम अथर्व वरिशिष्टे मिलदी किन्त अस्य सास्तरस्य मौलिक गरंथानाम रचना खृिश्टाप दस्य पंचम शटककस्य परारंब कालादेव संजाता अस्य विसाइस्य आर्षक गроб्रम ठत्वेन प्रश्ण नारदी ग्रईयते प्रश्ण नारदी ही नारद प्रणि ठत्वेन ख्याता अत्र द्वात रिंशत ज्लोकाह संती कथिते ही असो नार्दसम्हितायाम अंगम इती किन्तू तस्या सामप्रतिक स्वरूपे भागो अयम न लभ्यते प्रश्ण सास्त्रे मुख्यताह चतुर्भी सिद्धानते ही फल प्रतिपादनस्य प्रक्रिया अवलोक्यते तथाच प्रश्ण निरूपनस्य यावंत्योवि प्रणाल्यह प्रचलिताह संती ताह समस्ताह स्वरूपे प्रक्रियायाम्च नितांतम भिन्नाह वर्तुंते तत्र प्रश्नसास्रस्य मुख्यतया चत्वारह सिध्धानताह संती प्रतमह प्रश्नाक्षर सिध्धानताह दृतियह लग्न सिध्धानताह तरतियह स्वर सिध्धानताह चतुरताह रमल सिध्धानतस्च प्रच्छकस्य मनसी प्रश्णस्य उत्पत्ति विचार उत्पत्ति वा बालकस्य उत्पत्ति शद्र्षम एव भवति यथा बालकस्य उपरी ग्रहाणाम शुभाशुब किरणानाम प्रभावः पतति तथे वा कस्यापी जनस्य विचारस्य उपरी बाह्य परिस्थिते हे प वो प्रौब विहतमि उन्ट विए्टाव वित्व लिकारदी जारीजियु गिंदे पान आ जाराओ एंदे विर्ट कीई, प्रौब विए्ट अचछिंग था जाराओ विएटिध जे ता यूब। अ जाराओ जाएट थो पौब। जाराओ प्रान एम्पन कीई नचछिंग प In just the same manner, as the conditions prevailing at the birth time of a child determine the nature of the child born, the nature of cosmic condition prevailing at the query time determine the nature of the query and its results. Dr. Carl Jung has put idea very beautifully by saying, whatever is born or done at the moment has the qualities of this moment. Jyatrakashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashashash प्रब्रत्यः संति, यत्रचः प्रस्तारद्वारश्च्छुभास्ट फलकतनम क्रियते अध्य। स्वप्नशास्त्र मपी केवलं तातकालिकी आगामि घटनानाम एव प्रदर्शेतुं समर्तह भवती सर्वेशाम स्वक्षीय स्वप्नानाम सदेव इस्मरन मपी स्यात एतदपी संभवः नास्ति अत एव प्राच्यरिशिवी जनानाम मनो विज्ञानम आधारिकृत्य तथा विवेचनम कृतं तदेव समग्र रूपेन प्रश्नसास्त्रम नामना उक्तं प्रश्नसास्त्रम ही वस्तुतह जातक स्कंधस्य नवा ताजिक स्कंधस्येव अंगम अपितु होरा सास्त्रस्य तद उभय विलक्षनमेव अंगम बर्तते एक तःप प्रश्नतंत्रम ही जात ताजिक शास्त्रेच परिशिष्ट रूपेणापी विवेचितम दृष्यते अपरतह संती अस्य सुतंत्रक्रंथाः अपी अस्य उत्पत्यमादाय उक्तमस्तियत देवग्यस्यही देवेन सदसत्थ फलवांचया अवश्यम गोचरे मर्त्यह सर्वह समुपनीयते अस्रोशींच पुरा विश्णोर ज्यानाय समपस्थितह वचनं लोक नातोपी ब्रह्मा प्रश्णादि निरणयम प्रश्ण सास्त्रस्यप्रमुक्षिधानतानाम विशयई दानीम प्रथामहा प्रश्ण चिंता विशये व्यग्रस्य, देवग्यस्य, विशयस्यक आनुकूल्य, प्रातिकूल्य प्रती यद्रिच्छया देवहितेन भवितव्यं, पूर्वसूचना निमित्तं भवती, ग्रहाणां बंध मनुस्रत्य, कालस्य अनुकूल चिंतनं मुहूरतं, भावी काला प्रिच्छ कश्य भावना मनो वैज्ञान की इस्ति शुद्धा भवेत इती प्रश्ण ग्रंथेसु विहितम। यथा उक्तम मंत्रे तीर्थे द्विजे देवे दैवग्य भेशजे गुरोव याद्रशी भावना यस्य सिध्धिर भवति ताद्रशी। एवं प्रिच्छ कश्य प्रश्ण कालिक भावनायाह महान महत्वं प्रश्ण ग्रंथेसु निरदिष्टम। प्रिच्छ केन प्रश्णात पूरवं कानिकार्यानि कर्तव्यानि इति वराह महिरेन देवग्य वल्लभा ग्रंथे विहितम। पुस्पईही, फलेही, कनकरत्न युतेही, स्वभूमो नक्षत्र जाति सहितं ग्रहराशि चक्रम। स्रद्धाम अभ्यर्च भक्ति भरबंधुकं धराग्रह, विधाय निजिचेतसी निर्विकल्पे। प्रातह पुमान विहित देव गुरू प्रणामह, पानव वहन कुसुमरत्न फलाक्षताष्च, सत्कृत्य देव विधमादर मादधानह, प्रच्छित सकृत्चुव मनाह, सुबदिंग मुखस्थाह, प्रपंचस्य सर्वशक्ती नाम सूक्ष्म रूपिनी एक व्यक्ती ह प्रच्चकह, ताम नियंदर्नाम करतुम् शक्तिनाम अत्युत्कट प्रेरणया प्रच्चकह देवग्यम प्रति गच्चती, शक्तिर्यम विध्यत प्रवाहस्य एको दुखइव भवति, तस्य समुचित आवेशनार्थम एका प्रक्रिया देवग्ये नुक्ता, यत, प्र प्रश्नात पूर्वं एकस्याह विषिष्ट प्रक्रियाह पालनम करणियं भवति सर्वे देवग्याह इदम समर्थ यंति वराह महिरह देवग्य नील कंठा आचार्य बट्टोत पलह जीवनात इत्यादिभीह स्वखिय गरंतेशु समान रूपेन निर्दिष्ट मस्ति यत सर्वप्रतमं देवग्य से अभ्यर्चना भवेत प्रसंद मनसा उक्तावानी फली भूता भवति यदा प्रच्चकाह देवग्यम स्वअ अभिलाशां प्रकट Assembly थि तदा देवग्याह धनद्रुवाह तथा चय प्रच्चकाह रनНदुवाह भवति यथा धनरिशक्ति नाम योगे विजुद शक्तिहि प्रवहति तथेवा प्रच्चाशमय एका कांतिक शक देवग्य प्रिच्छ के संगम समये अतींद्रिय शक्ते हे प्रवर्तनम भवती, मनुष्याणाम परितह इंद्रिया तीता काचित कांती मै शक्ती ही प्रवह माना भवती इती आधुनिके वेज्या निकाहा अपी अंगी कुरवंती, कीरिलियन फोटोग्राफी द्वारा एतत कांतिक शक्ते हे किंचित दर्शनम इदानिन जातमस्ती, म्रिगेशु, खगेशु, श्वानादी जन्तुशु, इमाम कांतिक शक्तिम ग्यातुम शक्ती ही भवती, एती शास्त्रग्याहा आधुनिक वेज्याने काश्य अंगी गुरवंती, विविद शोधाहा प्राणी व पेन, अतिंद्रिय शक्तिनाम, शुभा शुभ फलानि सूच यंति, अतहा कस्मिंस्थले स्थित्वा प्रश्नहकुर्यात इत्यवी प्रश्नगरंथेशु वहितं, इथा वराह मिहराचारे नुक्तं, इस्थानं पुष्प सुहासि भूरि फल भृत सुस्निग्ध कृत्ति सत्स्वादू दुक निर्मलत्व जनिता अहलादं च सच्छा द्वलं। तस्मिन काले प्रश्नस्य सम्यक्ज्ञानम अपिन भवती, फलस्य सम्यक्ज्ञानम अपिन भवती, पुरा काले देवज्याहा फलं कुर्वंतिस्मा, इतोक्तं, शंक भेरी विपंचीर वैमंगलं जायते वैपरित्यं तदा लक्षयेत, वायसो वा खरह श्वा स्रिगालो प्रश्नलग्नक्षने रातिनादम यदी. भूत शक्तिनाम प्रकटनमाध्यमत्वेन प्रवडतंते एवं देवग्यस्य प्रच्छकस्य चा मनोवस्था प्रच्छास्थानम निमित्तानी चा शर्वेशाम प्रश्णानाम फलनिर्धारने कारणानी भवंती इदानिम प्रश्ण सास्तरस्य चतूरनाम प्रमुक प्रश्ण सास्त्रस्य लगन सिध्धान्ताः प्रश्ण कुंडली सिध्धान्तोस्ति यदा प्रच्चकाः प्रश्ण कालिक लगन मानिय तत्रस्थैही ग्रहीही फलंपर्दिपादितं भवती वराह महिर रचित दैवग्य वल्लभा घ्रंधा प्रश्ण लगन सिध्धान्तस्य प्रथमह घ्रंधा मन्यते तत् पस्चात तश्य पुत्राह प्रतु यशा देवग्य वल्लभा याह साररूपेण 65 शलोकेशु निबधं 65 शिका घ्रंथं रचितवान अनंतर काले आचार्य भट्टोत्पलेन प्रश्न ज्यानं दैवग्य नील कंठेन ताजिक नील कंठी ग्रंथे प्रश्न तंत्रं पद्म प्रभु सूरिन भुवन दीपकं सिद्धनारायनेन प्रश्न वैश्नवं काशिनाथेन प्रश्न प्रश्न प्रदीपह सिद्धनारायन प्रशनदासेन प्रश्नवैष्णवं रामकृष्ण दैवग्येन प्रश्नचंडेश्वरह ग्रंताह रचिताह यतो पि बहवो ग्रंताह प्रश्नसास्त्रस्या लगन सिध्धांतम अदिकृत्यरचिताह संती. एत दनुसारेण यथा जातके जन्मकुंडल्याम विचारह क्रियते तथाईव प्रश्नकुंडल्याम अपि विचारह विधेयह यथोक्तम बुद्वा शास्त्रम यथा न्यायम बला बल विधानतह यथोक्तम जातके सरवं तद्वत प्रश्ने पिचिंताईद लग्न सिध्धांतस्य महत्वं प्रदर्शयन उक्तम यत याद्रशं ज्यानं जातकस्य जन्म कुंडल्या धारेन भवती तावदेव प्रश्ण लग्ना धारेन आपि भवती यतोक्तम संप्रमेय मानस्त्ववशह सरीरी प्रसय देवेन शुभा शुबेन जोतिर विदह सा नि प्रश्णानाम वादी प्रतिवादी शुभा शुबयोगाह स्वास्थ्य संबंधी प्रश्णानाम प्रवासी विचारह चोवरित वस्तु चोवर ज्यानं नकेवलं व्यष्टि रूपेण अपितु समष्टि विशयानाम अपि चिंतनं प्रश्ण कुंडल्या धारेन प्रश्णानाम विच्छति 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 विच्छ प्रश्ण लग्न समये प्रश्ण स्यो तर विचारे त्रिनी तत्वाने निर्विवादं अपेक्षंते। द्वितियो लग्नपो लग्ने कारे कार्याधिपो भवेत। लग्नपा कार्यपस चापी लग्ने यदि तरतीय कहा। चतूरत गह कारे गोव स्याताम यदि लग्नप कार्यपो। प्रश्न लगन सिध्धान ते अमुक कार्यस्य विचारह कस्मात भावात करियते इत्यस्यापी ज्यानम अत्यावशिकं भवती भवस्य ज्याने सती ग्रहाणाम धातु मूल जीव मित्यादि तत्व ज्यानम ग्रहाणाम रस ज्यानम ग्रहाणाम तीरगादि द्रश्टी ग्रहाणाम वात पित्त कफात्मक ज्यानम कालप्राति निध्यम द्विपदादी जीवत्वं ग्रहाणाम रस ज्यानम ग्रहाणाम व अभस्थाह तधाचग्रहाणां वला वाल विशेयह प्रश्नशाश्ट्रे परमावश्यकाह भवंति.' द्रिशकाण चिंतनं प्रश्ण लग्नस्य एकम अत्यंतं महत्व पूरणं Otherwise, is the तत्र यह कारियेशह यस्च लगनेशह तव उभव अपी यदि एकस्मिन द्रिशकोणे कारेभावेच स्थितो बवत तदा प्रश्टुर लाभव बवती यतोक्तम लगनपह लाभपस चापी लाभेश्याताम उभव यदि सितो द्रिशकोण एकस्मिन प्रश्टुर लाभस लगनसिद्धांत विविक्षायां केरलीयानायम अपी बहु योगदानं वर्थते प्रश्टुर शास्टुर स्य सरवादिकतया प्रचारह केरल प्रदेशे द्रिश्यते इदानिम अपी तत्र जन्म-पत्रदर्शनापेक्षया प्रश्टुर आधारेण एवफल विचारह अत एवा प्रश्न ग्रंथेशु केरलिये सास्त्रस्य अत्यन्तं महत्त पूर्णं योगदानं वर्तते। अत एवा प्रश्न ग्रंथेशु केरलिये प्रश्न ग्रंथेशु एव द्रिश्यन्ते। अत एवा प्रश्न ग्रंथेशु एव द्रिश्यन्ते। इस्वरेच्चया समुद्भवंती दिपुण देवग्याह तेशाम निमित्तानाम दर्शनम कृत्वा शुभाशुभं वदती अश्टमंगल प्रश्नह प्रश्नलग्नमाधारी कृत्या फलनिरुपणं करोती अश्टमंगल प्रश्ने तातकालिक क्लेशानाम उपायान आतव व्याह देवग्येन समाहितेन समयो देशस्वायुडदशा प्रश्टुस्पर्शनमास्टित्यरक्षहरितव प्रश्नाक्षराने स्थितिही चेश्टा भाव विलोकनेच वसना ध्यन्यक्यक्तकालजं प्रच्छा यहा प्रश्शमयेत देत दखिलं येयम ही वक्तु एतेशाम दसविशयानाम आधारेणेव यह फलितं करोती तस्य फलितं अवश्यमेव सत्यं भवती लगन सिध्धांते जैनाचार्यानावी बहत पूर्ण योगदानम वर्तते उत्तर भारते स्वेतांबर जैनाचार्येही चतुर दश पंच दश शोडश्रताब्दिकाले विविदागरन्थानाम रचनाकरताः चायाम हेम प्रभु सूरिना उक्तम यत लगनेव नवग्रहा परमानंद पंच भूतानी माता पिता स्वामी लक्ष्मी च भवती यता उक्तम लगनम देवह प्रभुस्वामी, लगनम जोतिह परंमतं। लगनम दीपो महानलोके। लगनम तत्त्तम्धिशन गुरु। लगनम अता पिता लगनम। लगनम बन्धुर निजस्मेटं। लगनम बुद्धिर महा लक्षमिर। लगनम देवी सरस्वती। लगनम सूर्यो ईदानिम प्रश्न शास्त्रस्य प्रश्नाक्षर्व सिध्थांत विशेकिनचित पठामाः प्राचीन काले सरवदा प्रश्न कुंडल्याह निर्माणं संभवं न भवतिस्मा तथा चा प्रश्न कुंडली निर्माणे दोशाणाम अपि संभावना भवतिस्मा अथा प्रश्न शास्त्रे शुर्बाशोब निरुपनस्य एका विलक्षणा पद्धती ही आविश्करता याच प्रश्नाक्षर सिध्धांत संगया प्रसिध्धा अस्याम पधत्याम प्रश्न करतूहु उच्चरितेभ्या अक्षरेभ्या फलप्रतिपादनम क्रियते। प्रश्न निर्धारणस्य अयं प्रकारह यत प्रातह काले समागत्या प्रच्छकस्य मुखात पुष्पस्या नामुच्चारणं कारयेत बध्यानकाले फलनाम अपरानकाले देवतायाह नाम सायंकाले नुद्याहावा परवतस्य नाम देवग्या प्रच्चेत तन्नाम एव प्रश्णवाक्यत्वेन ग्रषणियात सुरवेंजनान गुणं प्रश्णवाक्यं विश्लिष्य सैं युक्त अभिहत अनभिहत आदि अष्टबेदेही फलं भवती अस्यां पद्धत्यां भद्र भाहु स्वामि रचिता अरह चूडा मनी सारह सर्व प्रतमह ग्रंतह प्राप्यदे अस्मिन ग्रंते चतु शप्तती गाताह संती अयम ग्रंताह प्राकृत भाषायां रचितह वरतते भाषा द्रष्ट्या विवेचन द्रष्ट्याच अयम अत् अंतारकाले चंद्रोन् मीलन ग्रांथ हा प्रस्द्ध हा प्रस्णाक्षरे फलकतनाय आय प्रश्न प्रणाली विधिय प्रियोज्यतेसमा। तेश्व भटवो सरी रचित हा आय ज्ञान दिलक judgment मल्लिशेनाचार आय शद्भाव प्रमुकह भरत। तथाचा आय प्रदीपिका, आय प्रश्न तिलकाह, प्रश्न ज्यान प्रदीपाह, आय सिद्धीह, आय स्वरुपादी ग्रन्थानाम रचना अभवत, आय प्रणल्याह प्रवडतका सुग्रीव मुनिह उच्चते, आय सद्भाव प्रकरणे सुग्रीव मुनि संबंधे उक् शुग्रिवादी मुनिंद्रेही रचितं शास्त्रं यदायसत भावं तत संप्रत्यार्या भिर विरच्यते मल्लिशेशेन केरल प्रदेशे अपी अस्य सिद्धान्त स्य प्रचार आसीत केरल प्रश्ण संभिता, केरल प्रश्ण संग्रह, केरल प्रश्ण संग्रह, केरल प्रश्ण रत्न, केरल प्रश्ण रत्न तत्व इत्यादी ग्रंथेशु एतत्सिद्धान्तानु सारेण फल ज्यानस्य प्रक्रिया प्राप्यते। अस्य सिद्धानत अस्य मूलाधार मनोवैज्यानिकः वर्थते बाह्या अंतरिक परिश्थिदी नाम प्रभाव वशादेव प्रचकस्य मुखात प्रश्नाक्षरानी निस्सरणते मनोवज्यानिकाना मनुशारेन मस्तिषके कस्यापी घटनायाह प्रतिक्रिया भवती सैव प्रक्रिया मानवस्य आचरने प्रदर्शिता भवती अस्मिन सिध्धानते प्रश्नाक्षरानाम सैंयुक्त, असैंयुक्त, अभिहित, अनभिहित, अभिघातित, आलिंगित, अभिधूमित, दग्द संग्याभी ही प्रश्नानाम फलाफल विचारह क्रियते सरवाणनेपी अक्षराणी पंचवरगेश विभाज्या अयम विचारह क्रियते इदानिम प्रश्नसास्त्र से स्वरसिधान्त विशय पठामाः प्रश्नसास्त्र से उल्लेका नकेवलं जोतिश ग्रंतेशु अपितु भारतिय धर्म गरंतेश्वपी बहुधा प्राप्यते वालमिकी रामायने, महाभारते, योगवाशिष्ठे, स्रीमत भागवत, अगनी, विश्नोत धर्मोत्तर, पुराणादिशु, स्विवश्वरोदय, हटय योग प्रदीपिगायां, घेरंड समहितायां, नर्पति जयचर्या स्वरोदय, समरसारे, पंचस्वरा गरंते, सप अंतरभावा संसाधिताह, परंच, भारतिय जोतिष्षे, संकरवालकृष्ण दिक्षित महो दैईही, तु स्वरशास्त्रम शाकुनमिति अंगी क्रत्य, संहिता सास्त्रे, तस्य अंतरभावा विहिताह, अस्य सास्त्र स्य उपदेश्टा, पार्गती परमेश्वरह, स्री शंकरह एव अस्ते इती स्वरोधय विदूशाम सद्रिडधारणा वर्तते, तत्र को नाम स्वरह, स्री सब्दो पतापयोह, इती भाववा दिकात, रिदोरप इत्यप प्रत्य संदिधाने, विहितेच गुण विधाने, स्वर सब्दो निश्पद्यते, स्वरती शब्दा प्राणात्मक वैद्युताग्णिना, सरवं अपिनाडिस्थानम उपतापयत इती भाव, स्वर्यते, सब्द्यते, वर्चस्वरोपेना, पुतप्यते, अनेने इती भाव, स्वयम संचरनशीलह, श्वाष प्रश्वाशात्मकतया, प्रचलनशीलो भवति इती भाव, स्व चिड़्यादी वित्पत्या सम्रध्धा स्वयं शिद्धा स्वर शब्दो वेदेशु प्रायह उद्धात अनुदात श्वरित निगात प्रचय पंच रूपे शवाप्यते शिवस्वरोदये स्वरसास्त्र सिधान्तस्य वैशिष्ट्यम एवं विहितं स्वरज्ञानात परंगोहियं स्वरज्ञानात परंधनं स्वरज्ञानात परंग्यानं नवाद्रिष्टं नवाश्वतं सर्वशास्त्र पूराणादी स्मृती वेदांग पूर्वकं स्वरज् नाश्तिकि इंचित्वरानने लाभा लाभं शुखम दुखं जैपराजयः जीवन मृत्य प्रश्णह सरवेश्याम ज्यानं स्वरेण भवती यथोकतं लाभा लाभं सुखं दुखं जीवितं मरणं तधा जैपराजयश्चेती सरवं गेयं स्वरोधये स्वर शास्त्रे न जन्मकालस्य अपेक्षा भवती नात्र दीरगं गणितं अपेक्षते इधानिम प्रश्न शास्त्रस्य रमल पद्धती विशय पठामाः रमल शास्त्रम पाशक विद्ध्या अपि उच्यते रमल शास्त्रस्य अपि प्रश्ण विद्ध्यांगत्वेन प्राग काले समुधितं आसीत यावनेशु अस्य विशेशन प्रचारह जाता इती यावन परिचय रूपेड रमल शब्देन ध्योत्यते रमते इती रमह पचा पूर्वोक्तेशु सरिवेश्वपि विधिशु सर्वत्र शकनुम् आदो प्रश्येत इतिनियमेन प्रश्णशमय समंत तह सकुन परिक्षा कर्तव्या संजाते शकुने केनाप विधिना विनापी शुभा शुभोत्तरम दातुम शक्यते एतेन पंच शिध्धान तेशु प्रश्णाक्षर सिध्धानत विद्वत्भीहि सरवाधिकं वैज्ञानिकं युक्ति युक्तं चमन्यते एकस्मिन एवकाले प्रश्णे सती सर्वेशाम जनानां प्रश्नाक्षराणी समानानी न भवंती भिन्न भिन्न मानसिक परिस्तित्यानु सारेन भिन्न प्रश्नाह भिन्न प्रश्नाक्षराणी भिन्न फलानी च भवंती अत एव आधुनिकाह अपे अस्य पध्धत्याह सिध्धान्तान आमनंती अंगी कुरवंती च इत्थ प्रश्ण सास्तरं भारतिय रिषीनां ज्यान विज्यान अस्य एकः प्रभागह वर्थते। यह जीवनस्य सरवेशाम महत्व पूर्ण प्रश्णानां सरवासाम अपे संभाव्य घटनानां ज्यानं पूरवाननवानां चा गरोति। अस्य शास्त्रस्य इदं वैशिष्ट्यम वर्तते यत अनेन अति विस्त्रतं गणितं अकृत्वा एव इष्ट शाधना गुरोह आशिर्वादेन सात्विक दिनचर्ययाच सर्वेशाम अपे जीवनोप योगी प्रिश्णानाम शुभाशुभं विज्यायते विर्णीयते च सरवाण निपे वेदांगानी वेदेशु एव अंतरहितानी भव वर्तंते परन्तु शूत्र रूपेण एव प्राप्यंते प्रथु यससह शटपंच शिका ग्रंथा प्रश्णशास्त्रस्य प्रतमह ग्रंथा मन्यते अनेन ग्यायते यत पंचम शष्टम प्रश्णशास्त्रम प्रचलितम आसीत जैनानाम अरहत चूडामने ग्रंथा प्रश्णशास्त्रस्य प्राचीन ग्रंथा मन्यते नवमशताब्द्याम प्रश्णाक्सर सिध्धांतस्य विकासह संजातह चतुरदशु शताब्द्याम रमल प्रणाली प्रश्णलगन प्र प्रश्न प्रणाली स्वरविज्ञानस्य प्रचारह प्रचारस्य समारब्धा संप्रती दक्षिन भारते केरली प्रश्न प्रणा प्रणाली था उत्तरे प्रश्न समय सिध्धांता प्रयुज्यते पाठे विविद सिध्धांताना प्रतिपादन काले ते शा मुख्य गरंता प्रश्नकार्यण विष्टर्याँधिया नित्य विदो आनिन तस्य प्रश्नस्य उत्तराणी प्रश्नसास्त्राधारेणे वदियंते प्रश्ने सास्त्रेपी चत्वारह मुख्य सिध्धांताह भवता पटिताह तत्राप्ष्नाक्षर सिध्धांतस्य अत्यदिकम् वैशिस्टियँ विःतम यतोही, मनोवेज्ञानिक रूपेना जनानाम प्रश्नानाम अक्षरानी भिन्यानी भवंती अत एव प्रतिय कष्यय जनस्या एकस्मिन्न एव काले भिन भिन फलंबक्तुं शक्य ते अत हा चतुर्षु सिध्धान तेशु प्रश्नाक्षर सिध्धान तह 만ोविझ्यानिकेह सरवोत नमतया मतं तथेवा स्वरसिध्धांता धारेणा अपी चमतकारिक फला नाम चिंतनम करतुम शक्यते देवग्याहा स्वकिया स्वरज्ञाने नेव प्रश्णानाम उत्तराणी प्रददती तथाच प्रश्ण कुंडली माध्यमेन फलम अपी अत्यंत समीचीनम भवती परन्तु तस्यक्रते प्रश्ण कुंडली निर्मान आरतम तातकाली ग्रहस्तित्याह ज्यानम अवश्यकं भवती रमल शास्त्रम्तु पाशाणाम अधारेण फलम करोती परन्तु सहविदिहि इधानिम भारते नत्रश्यते एवं प्रकारेण सारे रूपेण भवता प्रश्ण सास्त्रश्य मुक्य सिद्धानता नाम विशये अस्मिन पाठेग्यातम नमो नमा